Hello India, welcome to Indian AI Production. Python practical interview question, question number 13 for machine learning engineer, data scientist and Python developer. तो आज हमारे इंटरव्यू ने हमें क्या क्वेश्चन पूछा है? Count the characters in a string and show the count with unique characters. मतलब हमारे पास एक स्ट्रिंग मिलेंगी एज इनपुट करके और उसमें से जितने भी कैरेक्टर मतलब यूनिक कैरेक्टर है वो कितने यूनिक कैरेक्टर है वो हमें काउंट करना इन सीक्वेंस में। तो चलो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड में और उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पर हमारे पास जो इनपुट मिलेगा वो है सनविया, मतलब S double A N V double I A. तो हमें आउटपुट क्या चाहिए, जो फर्स्ट कैरेक्टर एस वो कितनी बार यहाँ पर आया है सीक्वेंस में देखना है आपको, टोटल काउंट नहीं करने आपके स्ट्रिंग में कितने एस आए हैं, हमें सीक्वेंस में काउंट करना है कितने एस है। तो यहाँ पर सीक्वेंस में एस कितना है, वन है, तो हमें मिलेगा वन। अब यहाँ पर देखो ए सीक्वेंस में कितने हैं, दो है, तो यहाँ पर हमें वैल्यू मिलेंगी टू। अब आपको टोटल ए काउंट नहीं करने, मैंने यहाँ पर टोटल ए काउंट करने के लिए नहीं बोला है, वो सिंपल प्रॉब्लम था। जैसे कि यहाँ पर ए है तो इनको भी हमें काउंट नहीं करना, हमें जब सीक्वेंस में काउंट करना है, राइट। नेक्स्ट है एन, यहाँ पर एन एक ही बार है तो यहाँ पर N one time, V one time हमने लिखा वी वन टाइम, आई देख सकते हो यहाँ पर दो टाइम है तो यहाँ पर हमने लिखा two times I, and then last में हमारे पास टू टाइम ए है तो हमने यहाँ पर लिखा टू ए, राइट। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, कोड लिखना है। हमारा इनपुट आपको दिख रहा है इस तरीके से आएगा और हमें आउटपुट इस तरीके से चाहिए। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, हमें सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक स्ट्रिंग के लिए प्रोग्राम नहीं लिखना है। हमारे पास जो, जो हमारा इंटरव्यूअर है, हमने पूरा टास्क कंप्लीट करने के बाद हो सकता है हमें वो डिफरेंट डिफरेंट इनपुट दे और उसके बाद वो टेस्ट करे कि आपका जो कोड है वो सक्सेसफुली यूनिवर्सल स्ट्रिंग के लिए क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपको इस चीज को ध्यान में रख के कोड को डिजाइन करना है। तो सबसे पहले अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने जुपिटर नोटबुक का इस्तेमाल किया, आप कोई भी Python आईडी का इस्तेमाल कर सकते हो और आपको जस्ट स्क्रीन शेयर करना है इंटरव्यूअर के लिए। तो यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ, एक्सेल में क्रिएट करता हूँ और यहाँ पर मुझे एक फंक्शन क्रिएट करना है, तो यहाँ पर मैं फंक्शन लिखता हूँ। आप कोशिश करना कभी भी फंक्शन में ही कोड लिखो, राइट। तो यहाँ पर मिलता हूँ count C H R characters और हमें मिलेगा इनपुट, तो यहाँ पर मिलता हूँ I N S T R, right. अब ध्यान रखना है आपको फंक्शन इस तरीके से लिखना है कि कोई नया बंदा आपका फंक्शन देखे तो उसको समझ में आना चाहिए कि आपको किस टाइप का डेटा देना है और ये जो फंक्शन है वो किस टाइप का डेटा हमें रिटर्न करने वाला है। तो यहाँ पर हमारा डेटा कौन सा रहने वाला है, स्ट्रिंग फॉर्मेट में, तो आपको यहाँ पर लिखना है कोलन एस टी आर, जिस टाइप का डेटा है वो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो, राइट। हमें एक ही आर्गुमेंट मिलेगा, उसके बाद हमारा आउटपुट क्या रहेगा, तो आपको लिखना है माइनस ग्रेटर देन, और यहाँ पर जिस टाइप का डेटा टाइप आपको आउटपुट में मिलने वाला है, मतलब रिटर्न देने वाला है, वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो हमें मिलने वाला है str, स्ट्रिंग ही हमें मिलने वाली है। उसके बाद हम लिखते हैं कोलन और हम फंक्शन के अंदर आ जाते हैं। अब यहाँ पर जो मैंने आपको चीज दिखाई थोड़ा एडवांस है, मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको ये लोग पढ़ाते नहीं है, या पढ़ाया होगा तो आप भूल चुके होंगे, लेकिन ये तरीका बहुत सही है। इसी तरीके में आप फंक्शन या क्लास को डिफाइन करते हो, इसको अच्छी प्रैक्टिस कही जाती है। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, count C H R S T R, right. हमें काउंट कैरेक्टर करने हैं और हमें एक वो स्ट्रिंग चाहिए, तो यहाँ पर मैंने एम्प्टी स्ट्रिंग ले लिया है। अब हमें क्या करना है, जो भी हमें I N T S T R में जो हमें स्ट्रिंग मिलेंगे, सबसे पहले उसमें से हम एक कैरेक्टर को हम ले लेंगे। तो हम उसको क्या करते हैं, temp underscore C H R कर लेते हैं, राइट। और उसके बाद हम क्या करते हैं, टेम्पररी जो हमारे इनपुट स्ट्रिंग है उसमें से हमने जीरो इंडेक्स पे जो कैरेक्टर है उसको हम इसमें टेम्पररी स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया जीरो कैरेक्टर, राइट, स्लाइसिंग करके। उसके बाद मैं सी एच आर काउंट करूंगा और यहाँ पर मैंने अभी मान लो इस टेम्पररी में कितना काउंट है, एक काउंट है, तो यहाँ पर मैं सी एच आर काउंट भी एक कंसिडर कर लेता हूँ, राइट। इस तरीके से मैंने अभी फिलहाल इनिशियल स्टेज कंप्लीट कर लिया। अब हमें क्या करना है, अब आप सभी को पता है कि जब हमारे पास स्ट्रिंग है और उसको हमें काउंट करना है तो हमें फॉर लूप का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, राइट। हम यहाँ पर वाइल लूप नहीं करेंगे क्योंकि हमें पता है कि हमारा फॉर लूप कितने बार हमें एग्जीक्यूट करना है, राइट। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ फॉर और यहाँ पर मतलब सी एच आर मतलब कैरेक्टर इन, ये जो हमारा इनपुट स्ट्रिंग है उससे हम कैरेक्टर को आइटरेट करेंगे। तो यहाँ पर हमें कौन से इंडेक्स से स्टार्ट करना है, हमने ऑलरेडी जीरो इंडेक्स का कैरेक्टर इस वेरिएबल में स्टोर किया है, तो हम क्या करेंगे, जीरो कैरेक्टर को छोड़ के हम नेक्स्ट आने वाले जो कैरेक्टर है उसी को हम आइटरेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ स्लाइसिंग करके वन से स्टार्ट हो जाएंगे, राइट। उसके बाद कोलन हम फॉर लूप के अंदर आ जाएंगे। अब हमारा लॉजिक क्या है मैं आपको यहाँ पर डिफाइन करता हूँ, उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, हम कोड को लिखेंगे। तो सबसे पहले हमारा लॉजिक क्या कि भाई ये जो हमारी स्ट्रिंग है वो तो सबसे पहले लिस्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे, और ये जो एक सिंगल स्ट्रिंग है उसमें से हर एक character as a single item of list create हो जाएगा, राइट। तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर जब फॉर लूप आप लगा लेते हो तो ये काम कर लेता है। एग्जाम्पल मैं आपको बिलो इसमें दिखा देता हूँ, राइट। ये हमारी स्ट्रिंग है और इसको मैं लिस्ट को दे दूंगा, सॉरी लिस्ट को दे दूंगा, तो हमें इस तरीके की स्ट्रिंग मिलेंगे। आप यहाँ पर मैं एक एनवायरनमेंट डिफाइन कर लेता हूँ, आप कोई भी एनवायरनमेंट ले सकते हो जो भी आपके सिस्टम में होगा वो। ओके, तो जैसे आप इस स्ट्रिंग को लिस्ट में कन्वर्ट करते हो तो आपको आप देख सकते हो यहाँ पर सिंगल सिंगल आइटम मिल जाते हैं, राइट। उसी तरीके से आप ये जो लिस्ट है डायरेक्ट फॉर लूप को भी देते हो ना, फॉर लूप इसको एज अ इनपुट इस तरीके से ले लेगा ऑटोमेटिकली, राइट। तो आपको उसको लिस्ट का इस्तेमाल करके उसको सिंगल सिंगल आइटम में स्प्लिट करने की जरूरत नहीं है, फॉर लूप ये खुद हैंडल कर लेता है। तो हमने इस आइटम को तो ऑलरेडी हैंडल कर लिया है यहाँ पर। अब हमें क्या करना है, हमें बाकी के कैरेक्टर को हैंडल करना है, इतने कैरेक्टर को। जब हम फॉर लूप को एडिट करेंगे तो हम सबसे पहले देखेंगे भाई जो टेम्परेरी कैरेक्टर है टेम्पररी कैरेक्टर क्या हमारे इस कैरेक्टर से मैच हो रहा है, सेम है, नहीं है सेम, तो कोई बात नहीं, हम कैरेक्टर काउंट को वन नहीं करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, आगे चल के इस स्ट्रिंग में उसको ऐड कर लेंगे। तो कैरेक्टर काउंट ऐड करेंगे और उसके बाद टेम्पररी कैरेक्टर ऐड करेंगे, राइट। नेक्स्ट टाइम फिर से हम फॉर लूप आएगा, तो उसी के बाद जैसे हम इसको इसमें ऐड कर देंगे तो हम टेम्पररी वेरिएबल हमारा जो टेम्पररी कैरेक्टर था वो ए हो जाएगा और कैरेक्टर काउंट हमारा कितना हो जाएगा, फिर से वन हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम हमारा फॉर लूप आइटरेट करेंगे इस आइटम के साथ और हम चेक करेंगे temporary item is equals to equals to A. Obviously हमारा जो आइटम है दोनों मैच करें तो हम क्या करेंगे, काउंट वेरिएबल में ऑलरेडी वैल्यू वन थी, हम उसको टू कर देंगे, राइट। उसका फिर, फिर से हमारा फॉर लूप चलेगा, फॉर लूप एन को देगा और उसके बाद हम चेक करेंगे कि भाई temporary variable A equals to equals to N, obviously ये नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम काउंट str स्ट्रिंग में हम कैरेक्टर काउंट को ऐड करेंगे, उसी के साथ टेम कैरेक्टर को भी हम कनेक्ट कर देंगे उस स्ट्रिंग में और उसके बाद फिर से टेम्पररी कैरेक्टर हमारा एन हो जाएगा और कैरेक्टर काउंट हमारा वन हो जाएगा। तो इस तरीके से हम हमारे कोड को आइटरेट करेंगे और एट the end में हम इस स्ट्रिंग को दे देंगे, राइट। तो ये हमारा लॉजिक है। तो यहाँ पर अभी मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले हम चेक करेंगे if temp underscore C H R equals to equals to C H R, right. मान लो होता है तो हम क्या करेंगे, हमारा जो काउंट है इसको हम इंक्रीज करेंगे plus equals to one, that simple. हमें अब इसमें कुछ करना नहीं है। मान लो एल्स ये कंडीशन ट्रू नहीं होती है, मतलब जो हमारा कैरेक्टर है वो डिफरेंट है, तो हम क्या करेंगे, काउंट सी एच आर इसमें हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे इक्वल्स टू फॉर्मेट लेते हैं और हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले सी एच आर काउंट यहाँ पर दे देते हैं, उसके बाद टेम्पररी कैरेक्टर को हम दे देंगे, राइट। तो हमारा आ जाएगा एस और वन, कैरेक्टर काउंट वन है हमारा एस यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा एस टेम्पररी कैरेक्टर, राइट। तो इस तरीके से हम इसको अपेंड करते रहेंगे हमारे इस स्ट्रिंग को, राइट। और अब हम फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा टेम्पररी कैरेक्टर है उसको अब यहाँ पर हम अपडेट कर देंगे और अभी हमारा टेम्पररी कैरेक्टर क्या हो जाएगा, ये सी एच आर, क्योंकि ये मैच हुआ नहीं यहाँ पर इसलिए। और उसके बाद हमारा जो कैरेक्टर काउंट है वो भी यहाँ पर हम फिर से इनिशियलाइज करेंगे equals to one, right. That simple. इस तरीके से हमारे अब स्ट्रिंग आइटरेट होती रहेंगी। और एट द एंड में हम क्या करेंगे, एट द एंड में मान लो लास्ट का कैरेक्टर जो है वो डबल है, जैसे कि ए है, राइट। लास्ट में इफ कंडीशन इस ए के लिए एक्टिवेट हो जाएंगी, उसके बाद फिर से हमारे पास ए आएगा तो कैरेक्टर हमारा फिर से temporary character equals to C H character match हो जाएगा, राइट। और उसके बाद हमारा फॉर लूप के बाहर हम आ जाएंगे, तो फॉर लूप के बाहर आ जाएंगे तो इसमें जो हमारा कैरेक्टर है, ए कैरेक्टर की जो इंफॉर्मेशन है इसमें अपेंड नहीं होंगी, इसीलिए हमें क्या करना है, जब फॉर लूप के बाहर आ जाएंगे हम तो फिर से हमें इसी को कंटिन्यू करना है, क्योंकि जब लास्ट कैरेक्टर सेम आते हैं तब ये कंडीशन हमारी फॉलो होती है, if condition else condition follow नहीं होती है, इसीलिए ये हमारी जो मेन स्ट्रिंग है वो अपेंड नहीं होंगी, इसीलिए हमने फॉर लूप के बाहर उसको फिर से लिया है।
राइट। तो जैसे कि अब यहाँ पर हमारा कैरेक्टर काउंट टू रहेगा और उसके बाद टेम्परेरी कैरेक्टर हमारा ए रहेगा इस कंडीशन में, राइट। तो अभी हम क्या करते हैं, हमारा ये जो लॉजिक वो इंप्लीमेंट हो चुका है। अभी हम डायरेक्ट रिटर्न करते हैं। क्या रिटर्न करेंगे, रिटर्न हम करेंगे count underscore C H R string. That simple. इस तरीके से हमारा लॉजिक अभी कंप्लीट हो चुका है। इसको क्या करते हैं, हम एक बार एग्जीक्यूट करते हैं और हमारे इस फंक्शन को हम क्या करते हैं, ये स्ट्रिंग दे देते हैं सनविया, राइट। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। That simple. तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसको हम कॉपी करते हैं फॉर रेफरेंस के लिए और यहाँ पर पेस्ट करते हैं। तो आप इसको मैच करके देख सकते हो one S two A one N one V two I two A. तो आपने जो लॉजिक लिखा है वो सक्सेसफुल एग्जीक्यूट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको दो चार खुद मैनुअली टेस्ट भी कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, एस के जगह पर आप ले लो ट्रिपल एस, देखो आपका लॉजिक काम कर रहा है, राइट। एस को हटा दो और आपके यहाँ पर बस सिंगल कैरेक्टर ले लो ए, देखो आपका लॉजिक काम कर रहा है। आप डबल ए ले लो, ट्रिपल ए ले लो, आपका लॉजिक काम कर रहा है, राइट। मान लो मैंने ये लाइन को नहीं लिया होता, इसको मैं कमेंट कर लेता हूँ और मैं ए को एग्जीक्यूट करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, सॉरी पहले इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं, उसके बाद इसको एग्जीक्यूट करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा लॉजिक काम नहीं करता, राइट। बस आगे के जो यूनिक कैरेक्टर है उसके लिए हमारा कोड काम करता है, जो लास्ट के ये सेम कैरेक्टर आते हैं उनके लिए हमारा कोड काम नहीं करता, इसलिए हमने इस लाइन को फिर से दोबारा लेना पड़ा। चलो इस फिर से एग्जीक्यूट करते हैं, इसको एग्जीक्यूट करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा कोड सक्सेसफुली काम कर रहा है। अब यहाँ तक आपका जो कोड है वो आपके हिसाब से सक्सेसफुल काम कर रहा है, सारे कंडीशन फॉलो कर रहा है। अब आपका जो इंटरव्यूअर है वो क्या करेगा, वो अपना दिमाग लगेगा और आपको बोलेगा कि भाई देखो मेरे हिसाब से आप इनपुट ले लो। अब बोलेगा कि आपको सिर्फ उसे एम्प्टी स्ट्रिंग देना है, स्ट्रिंग में कुछ नहीं, तो एग्जीक्यूट करो। अभी आपके कोड के हिसाब से, लॉजिक के हिसाब से आपका जो फंक्शन है वो आपको एम्प्टी स्ट्रिंग देना चाहिए। अब देखते हैं आपका कोड क्या काम करता है। अब यहाँ पर आप देखते हो string index is out of range, तो आपका कोड यहाँ पर फेल हो चुका है, बट आपका कोड ने सेटिस्फाई करना चाहिए था, एम्प्टी स्ट्रिंग मिले या कुछ भी मिले। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कंडीशन लगा देनी है, if, if length of str is equals to equals to क्या है, एम्प्टी, राइट। तो आपको क्या करना है, रिटर्न, रिटर्न एम्प्टी स्ट्रिंग, और यहाँ पर लिख देना है, आपको प्रिंट भी करना है, प्रिंट Input is empty string, that simple. तो इस कंडीशन को भी आपका कोड हैंडल करना चाहिए, राइट। तो इनपुट इज एम्प्टी स्ट्रिंग। अब यहाँ पर आप बोलेंगे भाई मान लो उसने नन दिया तो उसने क्या बोलते इंटीजर फ्लोट दिया, तो भाई इतना लॉजिक हमें बड़ा लिखना नहीं है, जो इंटरव्यूअर है वो भी समझ लेगा। उतनी हर एक कंडीशन को हमारा कोड सेटिस्फाई नहीं करेगा क्योंकि हमारे पास लिमिटेड टाइम रहता है, राइट। तो इस चीज़ को देखना है, बट आपको ध्यान रखना कि भाई हमारे पास इंटरव्यूअर एम्प्टी स्ट्रिंग भी दे सकता है और स्ट्रिंग में कुछ भी दे सकता है, तो इस चीज़ को हैंडल करना चाहिए। बस हमने, हमें इसी डेटा टाइप के लिए फंक्शन को डिजाइन करना है। तो अभी हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं, इसको एग्जीक्यूट करते हैं और फिर से इसको एग्जीक्यूट करते हैं। Okay, string is out of range, हमारा कोड फिर से यहाँ पर फेल हो रहा है। तो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ओके, तो यहाँ पर हमने लेंथ लिया तो यहाँ पर हमने जीरो लेना चाहिए था, सॉरी जीरो। एग्जीक्यूट करते हैं तो देखो अभी हमारा कोड सक्सेसफुल एग्जीक्यूट हो रहा है। Input is empty string, I N G लिखना पड़ेगा, एम्प्टी स्ट्रिंग, राइट। तो इस कंडीशन में हमारा अभी कोड सेटिस्फाई हो चुका है, मतलब जो इंटरव्यूअर की एक कंडीशन थी, तो ये दूसरी कंडीशन थी, उसके लिए हमारा कोड सेटिस्फाई हो चुका है। अब आपका जो इंटरव्यूअर है इससे भी सेटिस्फाई नहीं होता है तो आपको फिर से एक इनपुट देगा। तो जैसे कि आपका इंटरव्यू बोलेगा कि भाई देख ये मेरी तरफ से इनपुट है, इनपुट str, तो यहाँ पे आपके इंटरव्यू ने एक इनपुट दिया है। अब वो बोलेगा कि भाई ये जो इनपुट है ये आपके फंक्शन को पास करके देखो। तो यहाँ पर हम लेते हैं फंक्शन और इस फंक्शन को हमारा इनपुट एस टी दे देते हैं। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे कोड ने इसको भी इस तरीके से एक्सेप्ट करके ये आउटपुट दिया है। एक बार हम इसको मैनुअली चेक कर लेते हैं। डी कितनी बार है, वन बार है, तो यहाँ पर हमने, हमें मिला है वन डी। उसके बाद है आई, तो यहाँ पर वन आई मिला है हमें। उसके बाद एस है, वन एस मिला है। उसके बाद वन एच है, वन एच मिला है। और थ्री टाइम्स ए है तो थ्री टाइम्स ए मिला है। और टू टाइम्स एन है तो टू टाइम्स एन हमें मिल चुका है। तो इसका मतलब है कि हमारा जो कोड है वो इंटरव्यूअर के जो तीन कंडीशन थी, तीन टेस्ट थी, वो सारे तीन टेस्ट के लिए सक्सेसफुली रन हो चुका है। इसका मतलब है कि भाई हमारे जो टास्क है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुके हैं। तो ये जो आपको क्वेश्चन इंटरव्यू ने पूछा है आप कंसिडर कर लो, और आपने इस तरीके से इस कोड को एग्जीक्यूट किया है, मतलब इंटरव्यू की सारे के सारे इनपुट में आपका जो कोड है वो सक्सेसफुल रन हो चुका है। इसका मतलब है मान लो उसने आपका जो क्वेश्चन पांच मार्क के लिए पूछा तो आपको पांच मार्क मिलेंगे, दस मार्क के लिए पूछा होगा तो दस मार्क मिलेंगे, राइट। सो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने इस पर्टिकुलर टास्क के लिए आपका इंटरव्यू क्रैक कर लिया, आप ये समझ सकते हो। तो दोस्तों आपको इसी तरीके के इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को समझना है तो आप हमें फॉलो कर सकते हो। और ये जो क्वेश्चन पूछा था वो दो तीन दिन पहले मुझे as a senior data scientist position के लिए पूछा था और वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। तो चलो दोस्तों इसी तरीके के इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हम इस सीरीज में कंप्लीट करते रहेंगे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।